Hello lovely friends, welcome and welcome back to my channel Sia's world. So friends, मेरा नाम है सिया और मैं आपके लिए लेकर आती हूँ makeup, skin care and hair care products के ऑनेस्ट रिव्यू वीडियोस, साथ ही friends makeup tutorials and many more. So friends, अगर आप इस तरह की वीडियोस में इंटरेस्टेड है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ मेरे एक न्यू concealer के रिव्यू की, जिसे मैंने रिसेंटली ही ट्राई किया था। एक्चुअली ये जो concealer है मार्केट में तो काफ़ी देर से आया हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स मैंने इसे अभी ही ट्राई किया है। सो मैंने सोचा क्यों ना इसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर कर दूँ कि मुझे ये जो concealer है किस तरह का लगा है। सो, मैं बात कर रही हूँ Lakme 9to5 Primer plus matte liquid concealer की। तो फ्रेंड्स, इसे मैंने ट्राई किया है और आज मैं इसका डेमो आपको दिखाने वाली हूँ, मेरी अंडर आई पे इसने किस तरह से वर्क किया है और मुझे ये जो concealer है किस तरह का लगा है। तो चलिए फ्रेंड्स, देरी ना करते हुए हम हमारी आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
सो, ये है Lakme 9to5 Primer plus matte liquid concealer। इसकी आउटर पैकेजिंग रोज़ गोल्ड फिनिश में है। इसकी एमआरपी है फोर हंड्रेड रुपीज़, लेकिन मैंने इसे थर्टी फाइव परसेंट ऑफ पे बाय किया है। इसकी क्वांटिटी आपको फाइव पॉइंट फोर एम एल मिल जाती है। यहाँ पे इसकी manufacturing and expiry date mention है। इसमें टोटल एट शेड्स आते हैं और मैंने जो शेड बाय किया है वो है सिक्सटीन सैंड। एक्चुअली फ्रेंड्स, मैंने ये जो शेड इसलिए बाय किया because मेरा जो मेबलिन वाला शेड था वो भी सैंड था। सो मैंने सोचा सैंड शेड ही मेरे लिए बेस्ट होगा। तो चलिए मैं आपको इसकी जो कंसिस्टेंसी है और इसका जो शेड है वो ज़रूर दिखाना चाहूँगी। यहाँ पे आप इसकी इनर पैकेजिंग देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी खासी इसकी इनर पैकेजिंग भी दी गई है। तो चलिए अब इसका हैंड स्वॉच कर लेते हैं, इसका शेड देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका जो concealer का जो एप्लीकेटर दिया गया है काफ़ी अच्छा दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पे चलिए मैं आपको शेड भी दिखा देती हूँ। सो ये है फ्रेंड्स वो शेड, और ये जो शेड है ये वार्म टोन वालों के लिए मैं कहूँगी काफ़ी अच्छा शेड रहेगा concealer का। और आपको हमेशा concealer का जो शेड है अपनी darkcircles के अकॉर्डिंग मैं कहूँगी कि आपको अपनी स्किन टोन के अकॉर्डिंग बाय करना है, because अगर आप गलत शेड चूज़ करते हैं तो आपकी जो मेकअप है वो ग्रे हो सकता है। तो यहाँ पे मैं एक साइड पे फ्रेंड्स यूज़ करूँगी इसे ऑरेंज करेक्टर के साथ और एक साइड पे बिना ऑरेंज करेक्टर के साथ। सो यहाँ पे मैं स्विस ब्यूटी का ऑरेंज करेक्टर ले रही हूँ लिक्विड, और इसे मैं अपनी एक अंडर आई पे अप्लाई कर लूँगी, darkcircles पे अप्लाई कर लूँगी ज़रा ज़रा सा, और फिर मैं इसे फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। आपके पास कोई भी ऑरेंज करेक्टर हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो लिपस्टिक का यूज़ करके भी अपनी अंडर आइज़ को, darkcircles को कंसील कर सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से ऑरेंज करेक्टर के ऊपर इस concealer को अप्लाई कर लिया है और दूसरी साइड पे मैंने कोई भी ऑरेंज करेक्टर अप्लाई नहीं किया और यहाँ पे मैं बिना ऑरेंज करेक्टर के ही इसे अप्लाई करके देख रही हूँ। और ये मैंने पैक का ब्रश लिया है, concealer ब्रश, इसके साथ ये जो concealer था अच्छे से ब्लेंड तो हो रहा था, लेकिन मुझे लगा कि ये जो concealer है इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक है। जैसे कि मेबलिन की कंसिस्टेंसी है वो लिक्विड ही है, जो लॉरियल पेरिस का यूज़ करती हूँ उसकी भी लिक्विड ही है, लेकिन इसके concealer की जो कंसिस्टेंसी है मुझे थोड़ी सी थिक लगी, ब्लेंड करने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी और साथ ही फ्रेंड्स ये प्रॉपरली ब्लेंड भी नहीं हो पा रहा था। मैंने ब्रश के साथ भी इसे अप्लाई किया था, ब्लेंड किया था और मैंने स्पॉन्ज के साथ भी इसे ब्लेंड किया था, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मैं कहूँगी जो फिनिश स्विस ब्यूटी के concealer की आती है या फिर मेबलिन के concealer की आती है वो फिनिश मुझे कहीं नहीं मिल पा रही थी। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करूं, बट ये फिर भी कहीं ना कहीं मेरी अंडर आइज़ पे क्रीज़ कर गया था। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ब्रश को छोड़ दिया है और अब मैं ब्यूटी ब्लेंडर के साथ इसे ब्लेंड करने की कोशिश कर रही हूँ। कंसीलिंग इसने अच्छे से की है, नो डाउट शेड मेरा बिल्कुल ओके है, लेकिन ये जो concealer है इसकी कंसिस्टेंसी की वजह से ये मेरी अंडर आइज़ की आ, मैं कहूँगी स्किन पे बैठ गया था। तो यहाँ पे सेकंड साइड पे भी मैं अब ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ही इसे ब्लेंड कर रही हूँ और मैंने देखा कि अगर आप अपने darkcircles को, पिगमेंटेशन को करेक्ट नहीं करते तो आप अगर अकेला concealer अप्लाई कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं वो जो फिनिश है वो नहीं आ पाती। सो आपको जब भी concealer अप्लाई करना है उससे पहले आपने अपने फेस के जितने भी कलर करेक्शन है वो ज़रूर कर लेनी है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं concealer और करेक्टर के साथ दोनों के साथ ही इसकी जो फिनिश है वो किस तरह से आई है। क्योंकि इस concealer की जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक है, इसलिए मुझे ये जो concealer है पसंद नहीं आया, बिकॉज ये मेरी अंडर आइज़ पे अच्छे से ब्लेंड नहीं हो पाया।
सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। आई होप मेरी वीडियोस आपके लिए यूजफुल हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सो मिलते हैं हम हमारी नई वीडियो के साथ। Thank you friends, bye bye.